जैन्दराओ बस लेड़ क्या हो क्या मनुच कुछ टार मुंबई में इंडर अलाइंस की जो बैठक कल से चल रही है वो आज अभी अभी खतम हो गई कल रात को आज सुभह से इस देश के सभी प्रमूखनेता आपने देखे होगे लगबक सभी 28 पार्टिस के प्रमूखनेता छे राजों के मुख्यमंत्री इस बैठक में शामिल हो गए ममता जी जल्दी चली गई है और अखिले शादो भी मिटिंग में थे कल से वो भी जल्दी चले गए है और इंडिया एलाइंस जो हमारा गडबंधन है तो गडबंधन बहुत ही मजबूती से उभर कर सामने आ रहा है आपको सुना या रहा है क्या है आप सुन सकते हैं यहां नहीं सुन सकते हैं यू कांट है कल रात को और आज पूरे दिन तिन बज़े तक लगबख सभी प्रमूख विश्यों को उपर चर्चा हुए कुछ इंपोर्टन डिजुलोशन भी हमने पास किये है और खास करके इंडिया अलाइंस की कोडिनेशन कमिटी 14 मेंबर कोडिनेशन कमिटी उनका स्ट्रक्चर हो गया है बाद में कैम्पेन कमिटी है वर्किंग ग्रूप आप सोशल मिडिया है वर्किंग ग्रूप आप मिडिया है और वर्किंग ग्रूप आप रिसर्च है ये चार प्रमूख कमिटी का भी गठन हुआ है और सभी अलायंस पार्टी के मेंबर्स उस कमिटी में इंक्लूड कर दिये है दो पोलिटिकल डिजलोशन्स भी है उस बारे में आपको अधित्त ठकरी जी बताएंगे और जीफ तरह से ये इंडिया गड़बंदन की ताकत बढ़ रही है जैसे मैंने कल कहा कि दो हजार चोबिस का चुनाव हम जितने जा रहे है और मैंने ये भी कहा गड़बंदन की तरफ से अब इंडिया को हरा ना मुश्किल ही नहीं ना मुम्किन है इस वकार का एक मजबुत कड़बंदन हमने बनाया है लगबख सभी निताओं ने इस चर्चा में पाटिसिपिट किया है आपने विचार भी रखिये है कुछ सुजाओं भी दिये है प्रमुक निता आपसे डायलॉग करेंगे उसके बाद आपके सवाल बहुत ही सिलेक्टेड सवाल के जबाब दिया जाएंगा लेकिन आदा घंटे के उपर प्रिस्वन फरस्ट नहीं जलेगी आपको मैं बताना चाहता हूँ कमिटे का पूरा जो व्योरा है या पूरी कमिटी है उसका लिश आपको दी जाएगी यहां पढ़ने की ज़रुरत नहीं है लेकिन जो मेन कमिटी है कोर्डिनेशन कमिटी कोर्टिन मेंबर उसके नाम में आपके सामने पढ़ लेता हूँ श्री केसी वेनुगोपाल इंडियन नेशनल कॉंग्रेस श्री शरत्पावार जी एनसीपी श्री टी आर बालू डी एमके श्री हेमंत सोरेन जरकन मुक्ति मूर्चा श्री संजे राउट शिवसेना श्री तेज़श्वी जादव आर्जेडी स्री अभिशेक बैनर जी टी एमसी श्री रागव चड़ा अल्री गिवन ओके प्रिंट आउट अल्रीडी गिवन बुझे लगता है अब पढ़ने की जुरुरत नहीं है मैं अभी तो ठीक है टेज़श्वी यादव आर्जेडी अभिशेक बैनर जी टी एमसी रागव चड़ा आप जावेद आली खान समाजवादी पार्टी लल्लन सिंग जनतादल उनाइटेट दी राजा सीपियाएं ओमर अब्दुल्ला नेशनल कॉंफरेंस मेवुबा मुप्ति पीडिपी सीपियाएं का नाम आ जाएगा लेकिन बाकी जो कमिटे के जो नाम है आपके पास आ जाएगे मैं अब आज के जो स्पिकर्स है मैं रिक्वेस्ट करूँगा इंडियान नेशनल कॉंफरेंस के अद्ध्यक से हमारे नेता मलिका अरजुन खरगे साब को कि आप मैं नाम तो आपने दिया है मैं इस आज के इंडिया बाइठक के होस्ट दो दिन से जो आप देख रहे हो ये पूरा मिटिंग का लिडर्शिप पहले रिजुलूशन आप कर रहे हो जो रिजुलूशन आज के बैठक में हुए जो पूलिटिकल रिजुलूशन है उस बारे में अधित्त ठाकरे जी आपको बताएंगे नमस्ते जैहिंद आज इंडिया पार्टीज ने तीन रिजुलूशन पारित करे हुए है उसको मैं पढ़के दिखाता हूँ पहला रिजुशन यह है की वी, the India parties, hereby resolve to contest the forthcoming Lok Sabha elections together as far as possible. Seat sharing arrangements in different states will be initiated immediately and concluded at the earliest in a collaborative spirit of give and take. दूसरा रेसलुशन ये है, वी, the India Parties, hereby resolve to organize public rallies at the earliest in different parts of the country on issues of public concern and importance. और तीसरा रेसलुशन ये है, वी, the India Parties, hereby resolve to coordinate our respective communications and media strategies and campaigns on the theme of जुडेगा भारत, जीटेगा इंडिया in different languages. Thank you. जैहिल्द. मैं इस इंडिया मिट के होस्ट, शीव सेना सुप्रिमो, उद्धो ठाकरेजी से विनन्ती करूंगा, क्या आप ओपनिंग रिमार्श? शुरुवात करेगा. इंडिया चा तिस्रे मिटिंग शाथी, देश्बरा तुना ले लिया, सर्व मातब्बर और मान्नेवर नेतन समी स्वागत करतो, और मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ, आज तिसरी मिटिंग संपन हुई और दिन बदिन इंडिया मजबुत होते जा रहा है. ये बात भी सच है कि जैसे जैसे हम करीब आते जा रहे हैं, एक करम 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 आगे बढ़ते जा रहे हैं तो इंडिया के विरोधी दल में घवराट हो रही है. पहले हमें पूछा जा रहा था कि विपक्ष की एकजुट और उसी वक्त हमने कहा था कि विपक्ष की एकजुट में नहीं मानता हम सारे लोग देश प्रेमी हैं और हमारी एकता देश प्रेमियों की एकता है और हमने हमारे आलायंस का जो नाम लिया है इंडिया तो अब इं ते वो कौन है आज की मीटिंग में अच्छी चर्चा हुई अच्छी डिसिजन लिये गए कुछ कमिटी बनाई गई और हम सारे लोग ने तै किया है कि आने वले चुनाव में हम ताना शाही की खिलाफ लड़ेंगे हम जितने सारे जुमले बाद है उनके खिलाफ लड़ेंगे हम रश्टाचार के खिलाफ लड़ेंगे और एक बात मैं जरूर बताना चाहता हूँ कि हम मित्र परिवारवात के खिलाफ भी जरूर लड़ेंगे और वो इसलिए कि मैने बंगलोर में कहा था कि भारत मेरा परिवार है हम सब भारती है तो सारा भारत मेरा परिवार है परिवार वात के अगर बात करें तो भारत परिवार छोड़ कर इलेक्षन चुनाओ के दर में एक नारा होता है मैंने भी सुना था उस वक्त सबका साथ सबका विकास चुनाओ जितने के बाद जितने भी जिन लोगों ने साथ दिया सबको लाथ और अपने मित्रों का विकास ये मित्र परिवार वाद अब हम चलने नहीं देंगे और ये लड़ाई दिन बडिन तेज होती जाएगी पूरी जनता जो गरीब है एक दर है मन में डर है क्या होगा अब सेशन होने जा रहा है क्यूं बुलाए है क्या होगा आधी रात कुछ एक गोशना हो जाती है आँसे ये बन आँसे ये चालू तो ये जो डर है सब लोगों को हम एक विश्वास दिलाना चाहते हैं कि डरीए मत भय मुक्त भारत भय मुक्त भारत के लिए हम सारे लोग इकटा आए हैं और मुझे पक्का विश्वास है आप सभी तो साथ में हैं क्योंकि आप भी देख रहे हैं आपके माद्यम से बहुत सारी खबरे हम देख रहे हैं सुन रहे हैं कहां कहां कैसे अत्याचार हो रहा है और सरकार जो है कुछ नहीं कर रही लपीजी गैस सिलिंडर 200 रुपे से सस्ता जरूर किया लेकिन 2014 में उसकी जो किम्मत थी उसके बाद आज तक कितनी किम्मत कितना दा साम बढ़ाए गया था वो लोगों के समझ में आ गई यह बाद गैस सिलिंडर 200 रुपे से सस्ता किया सस्ता किया लेकिन बीच में हजार रुपय महिंगा किया मतलब पाथ साल लूट और इलेक्शन के बाद चूट तो यह सारी निती अब हम बरदाश्ट नहीं करेंगे गैस सिलिंडर सस्ता किया लेकिन उसके उपर पकाएंगे क्या डाल महिंगे होती जा रहे है चावल यह वो सब रसोई की चिज़े वो महिंगे होती जा रहे है तो ऐसे बहुत सारे बुद्दे हैं इस विशे पर हम सारे एकमत होकर लड़ेंगे और जो हमने नारा दिया है जुड जय महारशुरूर। मैं आप पंग्रस के अध्यक्ष हमारे सब के नेता मलिक अधुन घरगे साथ को विनेंति करूँगा कि आप अपने बात सामने रखेंगे मैं आप अध्यक्ष हमारे सब के नेतागन यहां पर पदारे हुए हमारे मेडिया के दोस्तों सारे नाम लेने के वज़े से यही बेतर होगा कि जो कोई स्टेज पर बैटे हैं सभी को मैं नमस्ते करते हुए अपना चार शब्द आपके सामने रखूंगा आज की यह जो बैटक हुई यह बहुती ठीक डंग से सभी पाटियों ने मिलके चलाया कि इसका उद्देश क्या था यह तो है उद्दो ठाकरे जी ने कहा है और हम इसकी कोचिस बहुत दिन से कर रहे हैं कि जब मैं कि बैंगलोर में कि था कि उस्वक्त भी जो कि वहां पर मीटिंग हो गई थी इससे पहले पटना में हो गई थी उसके पहले तैयारी के लिए हमने मेरे घर पर भी राहुल साहब और नितीज साहब तेजेश्वी और हमारे पवार साहब सभी मिलके एक बार बात किये उसका एक ढांचा बना उसके बाद जो नितीज साहब के पटना में पहला मीटिंग हुआ उस मीटिंग में एक अजंडा तही करने की बात हो गई और उसके बाद में बैंगलूर का हुआ अब यहां पर मुंबई में आज सभी लोग मिलके अपनी बात को रखे और खास करके सबी को एकी सबका वुद्देश एकी है कि महंगाई को कैसा कम करें इसके लिए कैसा लड़ें अनेंप्लॉमेंट के लिए कैसा हम लड़ें और इतने प्राइसस जो बढ़ रहे है पेट्रोल और डिजल के और खास करके हैं मोदी जी हमेशा सो रुपए बढ़ाते हैं दो रुपए कम करते हैं अब पेट्रोल की लपी जी की जो दाम थी वो more or less double हो गई लेकिन उन्होंने उसमें से सिर्फ 200 रुपए कम किया यहने 700 बाकी रहा यहने पहला जो 55 रुपए में एक सिलेंडर मिलता था उसको उन्होंने अभी भी साथ सत्तर रुपए में ही रख सत्तर पचातर में रखा याने कोई कम नहीं हुआ पहले जो था उससे ज्यादा बढ़ाया थे उसको थोड़ा कम करके लेकिन इससे लखों रुपए उन्होंने कमाया यह तो गरीबों से चोरी कर दिये और गरीबों के जो काटे और लोकों को दिखाने के लिए सव दो सो रुपए कम करना और कहना कि मैं गरीबों के लिए काम करना हूँ मोदी साब गरीबों के लिए कभी भी काम नहीं करेंगे ये यखीन मैं दिलाता हूँ क्योंकि उनकी हमेशा यही रणनिती रही है कि गरीबों के खिलाब काम करते हैं, बड़े-बड़े उद्योगी पती के साथ वो मिल जुल के चलते हैं और यहां पर तो कली एक रिपोर्ट आपके सामने राहूल गांदी जी ने रखा था, अडानी की संपत्ती बढ़ गई कैसी, बढ़ाए कोन और कैसा आज कम से कम पचातर हजार करोड रुबए गरीबों के जो पैसे थे, उनके जेब में कैसा गया, यह सारी चीजी उन्होंने बताया, तो यह जो है, इसके खिलाप लड़ने के लिए, जो बड़े-बड़े शर्मायदार है, और उनको जो पैसा जा रहा है हमारा, गरीब का, तो उसको रोकने के लिए, इंडिया जीतना जरूरी है, और इंडिया जीतने के लिए ही, इस मंज पे सभी लोग बैटे हैं, तो इसी लिए हम एक जो तै किये हैं, जो रेजलूशन भी आप देखे हैं, और उसी डंग से उस रेजलूशन भी काम करेंगे, हर जगे मीटिंग करेंगे, हर स्टेट कैपिटल में हम जाएंगे, और जो ये मुद्दे हैं, इंफलेशन का हो, अन्यम्प्लामेंट का हो, हर जीज की जो बड़त हो रही उसका हो, और अठोनुमस बॉडिज को सत्यानास कर रहे हैं, और चाया, इडि, सीबिया, विजिलन्स, हर रेक अठोनुमस बॉडि का मिस्यूज कर रहे हैं, ऐसा कभी नहीं हुआ, मैं भी मोर और लेस, शरत पवार जी साब के बाद, मेरा नंब पर लगता है, मैं भी 55 साल से पॉलिटिक्स में हूँ, और 52 साल से MLA, MP, राजसभा का मिंबर हूँ, मैं ऐसा नहीं देखा, कोई ऐसा चीफ मिनिस्टर किया नहीं है साथ, लेकिन आज मोधी सदनली और एक बात की, कि बिजनेस अडवाईजरी कमीटी को नहीं पूछे, आप वो पार्लमेंट का डेट देकर स्पेशल सेशन बना बुला रहे हैं, अरे स्पेशल सेशन मनिपूर जल रहा था, तो आपने नहीं बुलाया, कोवीड के वक्त नहीं बुलाया, जब आप चाइना अपनी जमीन हडप कर ले रही है, कबजा कर लिए, उसके लिए नहीं बुल परिशान थे, माइगरेंट वर्कर परिशान, उस वक्त नहीं बुलाया, जब-जब मुलुक अपने मुश्किल में रहता, उस वक्त उन्होंने कभी नहीं बुलाया, अब क्यों बुलाया, मुझे मालूम नहीं, आज का अजंडा क्या है, उनका मालूम नहीं, तो ये देश चलाने की वीद नहीं है, उन्हों आइस्ता आइस्ता डिक्टेटर सीब के तरफ जा रहे हैं, और ये जान में रखना चाहिए, कि कभी मेडिया उनके साथ है, उनके दमाग में है, प्रेस मेडिया हो, टीवी हो, ये सारी चीजे मेरे पास है, ये उनका कहना है, और हमको कभी-कभी ऐसा दिखता भी है, माफ करो, क्योंकि मैं ऐसा बोल रहा हूं समझ के, आप घुसे में आके हमारे खिलाफ मत लेखूं, तो जो क कुछ है वस्तुष्टिति, आपको भी मुझ को ताला लगाया, हाथ बन दिया आपके भी लिखने के, ये सारी चीजे कर रहे हैं, और आइस्ता आइस्ता डिक्टेटर के तरफ जा रहे हैं, तो हम इसके खिलाफ लडने के लिए, उनके विचारधारा के खिलाफ लडने के ल करप्शन वो नहीं करते हैं, लोकों को नहीं दिखना, वो पूरा, लेकिन C.A.G. रिपोर्ट में दिखाया है, कितने करोड घपले हो गया है, तो उनका करप्शन इन्विजिबल है, और वो हमेशा अपनी बात ये कहते हैं, कि मैं ये किसी को न खाऊंगा, न किसी को खाने दिखना, लेकिन खाने तो सब को दे रहे हैं, अपने को जो चाते हैं, उनको तो दे रहे हैं, लेकिन लोकों को भूके मार रहे हैं, लोकों को कुछ नहीं दे रहे हैं, तो इसके लिए हम आवाज उठा हैं, और उसके तहर हम काम करना हैं, आगे भी हमारी कहा मीटिंग हो ग और बाकी के जो विशे हम आपके सामने रखें उनके उपर हम लड़ते रहेंगे, वो डराने की कोशिश करते हैं, हम डरिंगे नहीं, यह हमारा वाहिदा है, और हम हमेशा लड़ते रहेंगे और जीतते रहेंगे, और आज मुंबई में जो हमारे महाराश्विकास अगाडी जो ये स्टेप लेकर हमको बुलाए हैं उद्धो जी लीड लिये हैं और बाकी कॉंग्रेस पार्टी और NCP सभी ने मिलके ये जो एक यहाँ पर कारेकरम रखा और बहुत एसेस भी हुआ इसलिए मैं उन महाराश्विकास अगाडी के सभी नेताओं को धन्यवाद देता हूँ और आप सभी को भी मैं धन्यवाद देता हूँ क्योंकि आगे की और भी मीटिंग्स हैं और डेट टाइम सभी बताएंगे और कहां कहां मीटिंग हमारी होगी बहुत से पांच-छे जगे पबलिक मीटिंग होगी ओभी हम आपको बताएंगे और काम करते रहेंगे और मजबूत के साथ करते रहेंगे इसको डीला करने की कोशिस मोधी जी कितना भी कोशिस करे हम वो डरने वाले नहीं है इसलिए मैं इतना ये कहूंगा कि उन्हों तो हमेशा मोधी जूट बोलते ह रहते हैं लेकिन लोक उनको सच समझते हैं लेकिन अभी भी माराठी में कहवत है खोटा बोला पंड रेटून बोला तो ऐसा उनका है इसी लिए सब जूट बोलते जाते हैं लोकों में भर्म डालते हैं तो वो सब को हमको एक्सपोज करना है हम करते रहेंगे धन्यवाद थैंक्यू खरके साथ डिफिनेटली इंडिया जीतेगी लेकिन जीत की शुरुवात हो गए है पाटना से पाटना की भूमी से और हम सब को एक साथ लाने की सबसे पहली जिम्मेदारी ली थी नितिश कुमार जी लालू जी आप सभी ने मैं अब नितिश कुमार जी बिहार के मुख्य मंत्री मोहदय आप से विलन्ति करता हूँ आप आपके बात रखें वहाई माईक है आप वहाँ से बात प्यूर सकते है आप कर लिए तो आप सब लोगों को मालूम है कि आज तीसरी मीटिंग हुई है इसके पहले दो मीटिंग हो चुकी और सब के बारे में आप से चर्चा की जा चुकी और बहुत अच्छे ढंग से कल से ही बातचीत हुई और आज मीटिंग हो गई और पहले आपको चीजों के बारे में एनाउंस कर दिया गया कि इन सब चीजों के बारे में तैय हो गया है और अब नियमित रूप से अब जगह जगह चा करके हम लोग अपना प्रचार-प्रसार का का मज़ लिजिए कि जितनी पाटिया आप एक जूठो करके काम कर रही है तो आप अच्छी तरह जान लिजिए कि अब इसी का नतीजा होगा कि अभी जो केंद्र में हैं अब वो हारेंगे अब वो जाएंगे ये पक्का जान लिजिए और अभी आपको बताया गया कि कैसे मीडिया पर ही कब्जा कर लिया है कोई भी दूसरे की बात कम छपता है और ज्यादा तर उन्हीं की बात छपते रहती कितना काम पहले हुआ है अलग अलग राज्यों ने कितना काम किया है दूसरे दूसरे पाटियों उसका कम छपता है आई ये कम करते हैं और ज्यादा छपता रहता है तब ही ता आप लों प वो ही लिखियेगा और वो ही इतिहास को यी बदलना चाहते हैं तो हम लोग सब मिल करके देश के इतिहास को नहीं बदलने देंगे और सब मिल करके जो अपना देश है वो पूरा मजबूती के साथ होगा और समाज के हर तबके का उत्थान होगा और किसी की उपेक्षा नहीं होगी तो इसलिए सब मिल करके और जानते भी नहें, बहुत कोशीज चलते रहते हैं, हिंदू, मुस्लिम कुछ इधर उधर हो जाए, लेकिन सब को एक जुठो करके नहें, जी, देश तो सब का है न, तो सब एक जुठो करके हैं, तो सब मिल करके अच्छा काम कर रहे हैं, तो सब को ले करके आगे बढ़ान है, और तो इसलिए जरूरी है, कि अब सब लोग अब अच्छा हो गया है, सब लोगों को अपना-पना अधिकार था, तो लेकिन अब इतना ज्यादा हम कोशीज करते रहे, बहुत कहते रहे, कि जिना मिल जाएए, तो बात समस्ते समस्ते हो गया, अब तो हम यहीं चाहते है कि अब तेजी से काम हो, तो आज ही तय कर लिया है लोगों ने, कि अब तेजी से हम लोग अभी से सुरू कर देंगे, अब कोई ठीकाना नहीं है, चुनाव समय के पहले भी हो सकता है, कोई ठीक नहीं है, इसलिए हम लोगों को भी तो इलर्ट रहन न पड़ेगा, इसलिए ह करेंगे इसके लिए बहुत अच्छा है और आप सब लोगों से भी आग्रह करेंगे कि किर्पा करके जब हम लोग अब एक जूठ हो गए हैं तो हम लोग के काम का भी थोड़ा अप लिखते रहिएगा थोड़ा प्रशाब करते रहिएगा यह बहुत बहुत दन्यवाद है अने विरको वनकों पार्टनाविल पत्तमबोध गच्छीविलोड गूट्टने मैं अच्छी अगर मोदल कूटत्ता नड़त्तनों इन्द कूटनिक्के इंदिया इन्र पैरे सूट्टी अंध पणिया तोड़ंगणों मोन रावधाक इन्द मुणबैील इरवत्ट्ट्ट्ट्थ कच्छीव उन्डर सरुंदू वलिमेमिक्क कूट्टनी आहे इद नागे निरुबिच्ची काट्टिरिक्रों नडेवेत्र कुण्डरिक्क कुडिया बारत्य जनदा केच्ची एपड़ी पट्ट वर सर्वाधी हराच्ची नड़त्ती कुण्डरिक्क दमबदुम्गुलक्केला अला तेरियों अगे पोनालों अथ अरस निगच्च्ची एपड़ी नड़त्तालेंसरी अला तेरिफे तनिपट्ट एंध निगच्च्च्चेक्क पोनालों अउन्गे ल्ला इंद उम्भोध वर्षमा सेंजरिक्क कुडिया साधनिकिलैप्च्च्ची सॉल्लमुडियाम सरंध आच्छी नड़त्ती किट्र कोंगर दे वेलिपिडियाख सोल्लमुडियाद अलबविक्क वर आलाही नाँग अमच्चिरिकक कुडिये इंदियावडिये कुट्टनिये प्रच्ची अवर अधिकडी पेसी किट्रिक्करार आग सरंध पप्लिकेशन आफिसरा प्रदमरे सेल मुट्ट्र कोंगर रुकरार अधर काखनांगे इंगर कूट्टनी इन सार्विल प्रदमर मोडिये विरलेक्क नन्रिये तिरिविच्चेकरों इंद उम्पोधानले हालत्तिल इंद आच्ची इल बेजैपी आच्ची इल एंद शाधरिंगलं किटियादु नालुक्कि नाल इंद आच्ची अन्पप्लरा पोयीटिरिक्ड़ु अन्द इंद आव viscos कूट्टनी पौप्लरा हे रिएक्ट्रिक्ड़ु इंद आप्टत पुरुट्थो रिक्यों इय communalे दिरिफ्चीहलमान कूट्च मत्ट्वन इल इद वरिक्कें इंदियाविल खाण मुडियाद वोर सर्वाधी हराच्ची ए इनने कि नमा पात्त कुट्ट रुक्रों अन्मेईल 7 लोट्शंगोडी रुवाई C.A.G. रिपोर्ट कुड़त रुक्क कुड़िया वोवर अल्ला वोग्लिक नल्ला तेरियों अधु पच्चे इनरिक्के प्रदमारा रुक्क कुड़िया मोडिय वरकल् वाहित रंदु बदसोल्ल मुन वरल्ला उच्चे नेदीमंदा तेरिप्पुक्क मधीपिलल्ला तेर्दल कमिशनिक्कों सोन्दिरिंगड याद। ED, CBI, ITN अरसेल एदुरीकल इल्ला अच्चुरुत्तकर उरे एवल अमयप्पुक्कलाः इन अमयप्पुक्कल बीजैपिया आच्ची पहयंबिड तेक्टरुक्कु नांगला एनके तणि तणि तणिया कच्चीकला इरुंदालों नाट़े कापात्तरुकक्क उनना सेवlolदरुक्रों अरसेल आवंगल काख नांग सेоды ककरोंगّ आईसनि पहर निक्रादिंगे इंधिया वरन्मडिये मान linking फैपात्तवको काग इंधिया वरन्मडिये मyaniagaraच्चार्मनमे कापात्त्तो काग इंदियावर उड़िया समुगनी देखेकापपाच्चों रुखाग नाँगे लिल्लाम इनरेक्क उन्डु सेंदरिकोरों उडिए पेरिया पोरुकलत्तिल एडुपुड़ पोखरों आपपड एडुपड़ कुड़िया अंद पोरुकलत्त रुखके निगललन एंगलके पक्षबलमाखरुकों थूनै निरुक्क वेंडु वेंडु वेंडर एनवी अन्बान वेंडुखोलैं इंद नेरत्तिल एडुथिवेच्ची इंद फूट्टत्तिल ले कलंदु होंद्यु उउग्यल अनवेरी संधीक्किन वाईपे पेट्रमेक्क मैं अर्विन केज्रिवाल जी को अमंत्रिज करता हूँ आप सब लोगों को मेरा नमश्कार सबसे पहले मैं महाविकास अगाडी के ठाकरे साहब, पवार साहब और महाराश्र कॉंग्रेस के निताओं को बहुत-बहुत बधाई और शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ इतनी शांदार दो दिन की मीटिंग और्गनाईज करने के लिए यह जो इंडिया एलाइंस है, यह एलाइंस कुछ चंद 26, 27, 28 केवल पार्टियों का एलाइंस नहीं है यह इंडिया एलाइंस इस देश के 140 करोड लोगों का एलाइंस है और यह लोग एक साथ आई हैं, देश के लोग इकठे हो रहे हैं और बहुत बड़े संख्या में लोग इकठे हो रहे हैं और देश के लोग इकठे हो रहे हैं 21 सदी के भारत का निर्मान करने के लिए आज हमें बहुत दुख होता है कि आज हमारे देश के अंदर जो सरकार है, मोदी सरकार मुझे लगता है कि आजाद भारत की सबसे भरष्ट सरकार और सबसे एहिंकारी सरकार है एक भारते होने के नाते मुझे बहुत दुख होता है पिछले तीन-चार दिन से हम पढ़ रहे हैं कि विदेशों के अख़वारों के फ्रंट पेज के उपर खबरे छप रही है कि हमारी भारत सरकार एक आदमी के लिए काम कर रही है वो एक आदमी भारत से पैसे निकाल निकाल के बाहर विदेश में ले जा रहा है और भारत सरकार, मोदी सरकार देश के प्रधान मंतरी उनकी मदद कर रहे है बहुत दुख होता है एक भारते होने के नाते बिदेशों में तो खबरे छपनी चाहिए कि भारत में ये अच्छा हो गया, भारत में वो तब देश का नाम आगे बढ़ेगा, देश का नाम आए, ऐसे थोड़ी आगे बढ़ेगा कि पूरी भारत सरकार एक आदमी के काम करने के लिए लगी हुई है, आज हमारे भारत का प्रश्टाचार में डूबी हुई है, आज हमारे घर के, हमारे लोगों के घर का खर्चा नहीं चल रहा हुए, ओदनी उतनी है, खर्चे बढ़ते जा रहे हैं, सारकार के पास जाते हैं, पूरी सरकार एक ही आदमी के लिए काम करने में लगी हुई है, इस से ज्यादा एह् प्रक्तन भी जल्दी होता है। मुझे बहुत खुशी है कि इंडिया एलाइन्स में सब लोग आपस में जुड़ रहे हैं। एक चीज मैं देख रहा हूं। बहुत बड़ी-बड़ी ताकतें अब सबको लगने लगा है कि इंडिया एलाइन्स मोधी सरकार के आने वाले समय मे सरकार के पतन का कारण बनने वाला है। तो बहुत बड़ी-बड़ी ताकतें इस इंडिया एलाइन्स को तोड़ने में लगेंगी। बहुत बड़ी-बड़ी ताकतें। पिछले कुछ दिनों से में देख रहा हूं। जबरदस्टी क्या दिखाया जाएगा। इसकी उसके लड़ाई हो गई, उसकी उससे लड़ाई हो गई, जबरदस्ती दिखाने की कोशिश की जाएगी, जबरदस्ती दिखाने की कोशिश की जाएगी, मैं पिछली तीन मीटिंग अटेंड कर चुका, मैं आपको पूरी जिम्मेदारी के साथ कह सकता हूँ, जितनी अच्छे से और जितने प्यार और महबत से सारी मीटिंग हुई हैं, किसी की किसी के साथ लड़ाई नहीं हैं, और यहां पे जितने लोग बैठे हैं, कोई पद के लिए नहीं आया, सब 140 करोड लोगों के इस भारत देश को बचाने के लिए आया हैं, इसको तरक्की के रास्ते पे ले जाने के हैं, किसी ने सीट शेरिंग करवाने की जिम्मेदारी लिए, किसी ने मीडिया की जिम्मेदारी लिए, किसी ने सोशल मीडिया की जिम्मेदारी लिए, किसी ने कैमपेंड डिजाइन करने की जिम्मेदारी लिए, मुझे पूरी उमीद है कि आने वाले समय के अंदर पूरा भारत इकठ्था होगा और इस एहंकारी भ्रष्टाचारी ताना शाही सरकार का पतन का कारण बनेगा बहुत बहुत श्युक्त भारत इकठ्था हो रहा है हो जाएगा मैं अब अमंत्रिज करता हूं है अमारे प्रिय अधरनिय नेता लालुया दोजी खत्रिज प्रिय नेता है प्राइब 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 बैठे हुए हमारे देश के सभी पार्टी के नेतागन मोदी के पार्टी को छोड़के मुझे काफी प्रसंपा हुई कि हम इस देश के विभीन पार्टी के नेता अलग बैठे थे और नरंदर मोदी ससर रहे थे आगे हम एक नहीं थे एक मंज पर एक एक ओमिद्वार खड़ा नहीं होते थे उसका खम्याजा देश को भगतना पड़ा भगतना पड़ा खर्मोदी काफीश में इसका लाव उन्होंने उठाया हम सुरू से हे यह गलाई लरते रहे हैं कि भाजपा हटाओ देश बचाओ भाँ मने भाजपाँ जौमने जलाओ और पाँ मने पाटी बोलते रहते थे यह बात सही हो रहा है इस देश में माइनर्टी सुरुक्षित नहीं है क्या क्या हुआ आपको मालूम होगा इस देस में और क्या हो रहा है कि आज हमारे अल क्संखक वाई सुरिख्षित नहीं है महसूस नहीं कर रहे हैं अच्छा देश में गरीबी बढ़ रही है मांगाई बढ़ रही है साथ रुपया किलो भिंदी हो गया है तमातर का युहाल है सो जानते ही हैं जब कि तमातर में कोई स्वाद ही नहीं है इनके का जो है लगातार लड़ाई लड़ते लड़ते हम लोग आज इस भुकाम पर आए हैं कि अब हम सब पत्ना, बंगलोर और महारास्टा यहां मुमई में यह मीटिंग के बाद अब एक निशकर्ष पर हम लोग पहुंचे हैं और एक स्वारूप बना है संगठन बना है जो पढ़के कि आपको लोग को सुनाया गया आप सब को याद होगा कि कितना जूठ बोल करके, कितना अफवाह फैला करके इस सत्ता में लोग आए थे मेरा भी नाम उस समय और देश के निताओं का नाम इन लोगों ने यह परचारित किया था कि इन लोगों का पैसा स्वीश बैंक में जमाएं स्वीश बैंक में और मोदी जी बोले कि हम आएंगे और स्वीश बैंक का पैसा ला करके हम देश के तमाम लोगों को हर के को खाता खुलवाया कि पांच-पांच लाख रूपिया जमा करें पंड्रे पंड्रे लाख रूपिया हम भी जासा में आ गए और हमने भी अपना खाता खुलवाया मेरे साथ बेटिया दो बेटा और पती पतने दोनों मिला के एलेवन हो जाते हैं देखा कि भाई पंडर स्कूना कर दीजे पैसा काफे मिज रहेगा आपने तो पस्पालन में कोई पहमानी सर्तानी भर्साचार नहीं किया जो भर्साचार नरिंदर मोदी कर रहे हैं करा रहे हैं सारे देश भर के लोग खाता खुलवा दिया सब गरीब गुरबा आदमी परचारित करवाय लोगों और मिला क्या सो देश के लोगों को मालूम होगा आप लोगों को भी मालूम होगा आप लोग में भी खुलवाय होंगा आप पर इसके दोग भी क्यों सकता है भाई मिल जाए पैसा है देश का मिल जाए वापस आजाए एक पैसा नहीं सब नहीं लोग का पैसा था अभी काफी जयजयकार हो रहा होना चाहिए, बेज्ञानिकों का होना चाहिए, चन्रियान पर लोग गये, सब घुमें फिरे, लोग हमारे बेज्ञानिक देश का नाम उच्चा हुआ, अब हमने सुना है कि मोदी जी अभी ये सोच रहे हैं और इसलिए पहले ही लोग सबा का म्यूटिंग में सुना है, बोला दिया है, हमने ये सुना, किसी जी महाराज में ने कहा है कि भाई हम लोग तो अब इतना देश के बेज्ञानिक आगे देश को उच्चा कर दिये, दुनिया में नाम हो गया, हम अपील कर रहे हैं इस रोख के बेज्ञानकों से, अपने देश के बेज्ञानकों से, मोदी जी को पीछे नहीं रहना चाहिए, इनको लोग से, कि बात छोड़ो, अब सुझ लोग पर इनको पहुंचा, पहुंच तो जाओ, हाँ, दुनिया भर में नाम हो जागा मोदी जी का, अमेरिका, अमेरिका, सब द काने जी घुमते रहते हैं, अमेरिका में, कई एक देश में घुमें, इनको अशर मिला है, तो ये भी देख लेगा हैं, कि भाई, मोदी जी, सचमुच में, देश का नाम करने के लिए, अब ये चल पड़े हैं, दसाहरा के बाद, इसकी त्यारी कर लें, हमारी सुबकमना है के चले जाएं, इतनी गरीबी है, गुरुवा लोग है, बिकारी है, चारों तरफ फैला हुआ है, और बोलते हैं कि देश आगे बढ़ गया, देश आगे बढ़ गया है, देश के नेताओं को कोई भी ऐसा नेता नहीं छूटा, आज इसको ED में, CBI में, यह ना फसा हो, सब को फसा के, यह हम देखते थे, पहले के जबाना में सुनते थे, कि जो बड़े लोग होते थे, सामंती लोग होते थे, वो गरीबों को, और मिडिल क्लास के लोगों को, मुकदमा में फसा के, और सासन करते थे, वो ही इनकी आदत हो गई है, और हम लोग ड़ने वाले नहीं है, हमने अपना किड्नी ट्रांस्पलांट कराया है, कोई शौक से नहीं कराया है, डाक्टरों ने कहा कि करालो भई, हमारी बेटी सिंगापूर में रती है, उसने अपना किड्नी दान दे दिया, जीवन दान दिया हमारी बेटी, और वाँ, इतना हम अपना सरीर का अपरेशन कराये हुए हैं, कोई ठेकना नहीं और पहले हैं, इस रूप के अलाव है, एसियन हार्ट इंशूट, डाक्टर पंड़ा है यहां, नामी ग्रामी सर्जन हैं, पांच्छे हमारा अपरेशन हो चुका है, लेकिन आप सब का अशिरवाद और किरपा है, कि हम जिवी थें, और हम आगे भी, हम काफी मेरा होस्रा मजबूत है, कि हम सहेंगे, और मोदी जी को हटा के ही हम दम लेंगे हम लोग, इसलिए हम लोगों ने संकल्प लिया है, बिलकुल और सुन ले मोदी जी, अब आप समझ लेना, कि पहले से मैं आप से लगते हा रहा हूं, गुजरात के जुद के लड़ाई राइट के समय से, आपके और आपके गुरू, कौन अधक्षय हो, नहीं नहीं, उनके पाटी के अधक्षी हो, अधवानी जी को तो गिरिफ्तारे किया था, वो नहीं भई, अरे अभी जो है मुझे, अमीत साह बताओ, ही कहां के साहर नेता हो गए, कवका संघर्ष क्या हो भई, हम थेल राजसभा में थे, उन दिनों में, भायरो सिंग से खाव साब जी, उपरास्पती थे, और डंगा जब हुआ तो चारू तरफ देश और दुनिया भर में, एरोपियन कंट्री ने अपने नागरिकों को मना कर दिया, कि मत जाना उदर, भारत में मत जाना, और इनको, इनका प्रवेश भी निशिध हो गया था भी देशों में, आप सब लोगों को मालूम है, कि इस तरह का इनका इतिहास रहा है, हम गंची विछा के फ्लोर अब दी हाउस मों बैठ गया आगे, चेर्मन के शेर के नीचे, हम गया कि मोधी को विरफ्तार करो, विरफ्तार करो मोधी को, नहीं तरह नहीं उठेंगे, शादू तरफ से हाउस गरम हो गया, गरम हो गया हाउस, और गरम होने के बाद, काफी इनको परसानी होई, और स्वर्गे अटल विहारी बाज पेजी, वो नेता थे, वैसा नेता हमने नहीं देखा, उन्होंने कहा, नरेंगर मोधी को, कि राज धरम, यह कोई चीज होता है, राज धरम, यह किन जो आदमें, जिर अफ्तारी के बात, इतना सारा पिपक सब लोग, सब लोग हम लोग जूट गये थे, कि अभौई कम से कम कणडें भी कर उनके अक्षन को, नहीं किया हिलो, डपलोर, डिपलोर, डिपलोर मतलब किया कि मोँ भी नहीं, अंदर से नहीं निकला लोग को, कि हम निंदा करें, इतना बड़ेदार संहार हुआ था, क्या क्या हुआ, उसको दोहराने की जुरूरत नहीं है, हम सब लोग ज्यादा भासन नहीं, भासन का तो मेरा, हमारे दिदी भी यहां बैठी हुई है मम्तादी, निकल गई आज़ेट से लिए, सारे जो समय लोग थे हमारे साथी, बालू जी भी निकल गई, अगर, प्लेन है तो हम भी, मेरा भी प्लेन भी निकल गई, हम क्यों पीछर हैं, हम भी निकल गई, फ्लाइट के टाइम आव गया, तो आप सभी पत्रकार भाईयों को मैं प्रनाम करता हूँ, सलाम करता हूँ, अदाब करता हूँ, हम सब एक हैं और एक हो करके हम लोग इस लड़ाई को लड़ रहे हैं, और राहुल गांदी जी को भी हम काफी मजबूती के साथ पिश्वास हम लोग दिलाते हैं, कि हम सब एक जोट हो करके, सभी लोगों को एकोमोडेट करके आगे सीट सेरिंग अब सुरू होगा, सीट सेरिंग, और सीट सेरिंग में हम लोग सब लोग सफल होगे, कोई दिकत कथनाई नहीं होगी, कहीं कोई वाटेल नहीं होगा, अपना कुछ नुक्सान करके भी हम लोग इंडिया को ये संग है, हम लोग जीताएंगे और मोदी को हटाएंगे और देश को बचाएंगे, सभी लोगों को नमस्कार जिंदावाद, सब पनामा, क्या सरो? ताइम भी हो गया, तो नमस्ते सब लोगों, पनामा. पावर साहब के लिए भी हम लोग की सुपकावना है आप पुराने नेता हैं डटे रहिएगा अपना पार्टी को मजबूत रखिए हम लोग आपके साथ है अब मैं सितारा में चूरी जी को अमंद्रित करता हूं अपने बात रखें पार्टी की सितक प Hugh लुह लुग seven एपके साथ लिए जा गुष्छ आपने बाकेश्य मत चूररी तिल्ग तलीगू, मैं मुझे तुरूड जायगा छोड बीचीव पे वेल यूव वेड दीजिए रिजिए जिए इस लाइनस इस बेट इस इस पाइड तो मोब पाइज एव जोई जोई जो इन वी तेग बोग जोई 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 आड वी वे वे वेव वे वेड आट the understandings on the basis of which the street sharing will be done at the state levels state level street sharing will all the discussions will take place at the state level अश्य बदाई लालुजी लालुजी the spirit of India lalooji saying lal salaam to me i'm saying jahin to him so that the state at the state level we'll work out uh the adjustment seat uh adjustments etc state to state it will vary but the general overall understanding is very clear we are all united here in order to शियुद एलकित कर्थे चैरया कर्या का रहलिगा कि एल रिवी इंड di एलसे की दोपल विए वि स्ते इंड. को जसे को्सक्ष एडिवल जए इ immersion फेट सब्सक्सalen फिर और जैमर्ड मेर्ぜर नटिba टेस्ष पॉए्टंवार और ला मस् पी और Stream मैंने केब जिर फिर बρά मैं ley प्रिव गर कότε इंप दे आ शब्क्राइन ट्रोंटीου कि अघरे और।ो प्रीजा कर्दाथ प्रत्व ग्च बोंब ट्रच वि highest थद रूम्बेशros बटोब ड्या इंट al preciso जब वार्वी शॉआ कि हमार गणार है और यहान था बाट टो की एंड अ लॉए और लॉटे से बंगी के इंग अ लॉट इन प्री मटवा स्टुम्ट इंटॉम्ट इस अस्प्राइ नॉट गास चेहां रूट लॉटीज़ र लॉट्स दोडेसर दो इस्टेशिंट। and while we are meeting here came the announcement of a special session of parliament and what gimmickry will follow from there what will be done that we'll have to wait and see so it's very clear that the Modi government and the BJP is rattled by this coming together of all the secular forces and the secular parties and that in itself is a signal for the march towards victory that India will make with all with all our leaders say coming together and we propose to consolidate this further with a series of public meetings spanning across the country and that will from all parts of the country ranging out so now from this meeting we are reaching out to the people we already with the people but we'll be reaching out to the people through public actions and action programs and that will be further strengthened in the days to come so that is in addition to what has already been told here we only think in the coming months will be you'll see more of United activity amongst all the parties that are represented here and we are sure that more more and more parties will be joining the India grouping and this will consolidate further in order to save India today to saving India and then changing India for the better that is the objective with which we all come together and that is what we will ensure and that is our assurance to the people of our country thank I'd like to thank Thakre Ji, Sharad Pawar Ji, Congress Party of Maharashtra, our leaders for organizing a our leaders for organizing a fantastic session of the India Alliance two very big steps were taken the most important thing to understand is that this stage represents 60% of the Indian population if the parties on this stage unite it is impossible for the BJP to win an election so the task in front of us is to come together in the most efficient way possible and two big steps have been taken in that regard the first step is a coordination committee and committees under that committee and the second step is a decision that we will expedite all seat-sharing discussions and decisions and make them happen as soon as possible these are two very very powerful steps in ensuring that the India alliance defeats the BJP the election is very very clear I did a press conference yesterday and the nexus between the prime minister and a particular businessman is there for every single person to see I mentioned yesterday in my press conference that the G20 is taking place and it is very important for India's credibility our nation's credibility that the prime minister makes his position very clear and begins an inquiry on what has happened with regards to Mr. Adani the prime minister the prime minister and the BJP are a nexus of corruption and that is the first thing that the India alliance is going to demonstrate and proof the idea behind prime minister Modi's government is to extract money from the poor people of this country and transfer it to a limited few and so we are going to propose a clear path development path we are going to put together a clear set of ideas that will once again involve the poor people the farmers the kisans the workers in the progress of this country I'd like to once again thank all the senior leaders and I'm I'm confident that the India alliance will defeat the BJP the final thing I'd like to say of course there are leaders who are much more senior than me but the real work in this alliance is the relationships that are forged between the leaders of this alliance and I can say I can say with confidence that these two meetings have done a huge amount in building the rapport between all the leaders and ensuring that all of us work together as one I can see that there is flexibility among all the leaders in the way we are approaching things there are differences of course but I am extremely impressed by the way those differences are minimized and ironed out thank you very much of course I don't want to comment much about the press but I think Laluji said it best you are also in some ways restricted and chained and India alliance is working to free you from your chains thank you I forgot I forgot I forgot one thing which is probably the most important thing I spent a week in Ladakh I went to Pangong Lake right in front of where the Chinese are and I had detailed discussions probably the most detailed discussions that any politician outside Ladakh has had with the people of Ladakh and specifically the shepherds of Pangong Lake the leaders of Pangong Lake and the common people who live around Pangong Lake and they categorically told me that the Chinese have taken Indian land they categorically told me that the Prime Minister is lying about the fact that the Chinese have not taken Indian land and every single person in Ladakh knows that the people of Ladakh knows that the people of Ladakh knows that the people of India and the people of Ladakh have been betrayed by the government of India there is clearly there is clearly an accommodation that has happened between the government and the Chinese there is clearly a change on the borders our shepherds our shepherds themselves told us that they are not being allowed into the areas where they were allowed so this is known to everybody unfortunately our press doesn't raise these issues but these are issues of national importance of national security and it is shameful extremely shameful what has happened in Ladakh thank you thank you uh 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 started uh uh I किया सेशन में दो महत्वपूर्ण बातें डिसाइड की गई पहली कि एक कोडिनेशन कमिटी होगी और दूसरी कि जल्दी से जल्दी जो सीट शेरिंग का मामला है उसको हम डिसकस करके उसमें हम रेजलूशन निकाल देंगे कि नरेंद्र मोदी और अदानी जी के वीच में जो रिष्टा है उसके बारे में मैंने कल बोला इंटरनेशनल फाइनेंशल न्यूस पेपर्स में आया है कि एक बिलियन डॉलर पैसा हिंदुस्तान से गया है बाहर गया है और वापस आया है नरेंद्र मोदी जी जी ट्वेंटी करा रहे हैं और हिंदुस्तान की इज़त का मामला है नरेंद्र मोदी जी को कह देना चाहिए कि वो इंक्वाइरी कराएंगे और अगर वो इंक्वाइरी नहीं कराएंगे तो पर पूरे देश को पता लग जाएगा कि क्यों इंक्वाइरी नहीं कराई जा रही है स्टेज पर जो नेता हैं जो पार्टीज हैं वो हिंदुस्तान के साथ परसेंट लोगों को रेप्रेजेंट करती हैं और अगर हम एक साथ मिलके चुनाव लड़ेंगे तो बीजेपी चुनाव जीत ही नहीं सकती है और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि जो हमारी पार्टीज हैं जो हमारी नेता हैं उनके वीच में जो रैपॉर है जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो गेरी होती जा रही है और मुझे लगता है कि इंडिया अलायंस बीजेपी को चुनाव में आसानी से हरा देगा बीजेपी बीजेपी हिंदुस्तान के गरीब लोगों से धन छीन कर चुने हुए दो तीन लोगों को देती है हमने प्रोग्राम्स की बात की है एक हम कुमिटी बना रहे हैं जो पॉलिसीज के बारे में डिसकॉशन करेगी और जो हमारे किसान हैं मजदूर हैं गरीब लोग हैं उनके लिए जो हमारा विजन है वो हम थोड़ी ही देर में हिंदुस्तान को आप सब को दिखाएंगे इंडिया आलाइंस के एक मजबूत स्थम्भ अदरने शरत पार जी सब्सकतर सुनित को आलाइंस को आलाइं स्थम्ग देफे लाज़ी देखे लाजय हैं कि जहेंके उफ़से की शिक्षी एट क्या स्वास थी, यहां बर्चे और कई जिजों से आमारे सब्सक्राइब में जरेश के सामने कुई गुम्रेश समस्या है, इसकर बहेश करके आगे की मीटी तरह करने का काम यह दो दीन के सेशन में हम लेवने किया, मैं शुदू में समीर खुलती को दवाची जो बहार से यहां आए, इनके यहां जो फ्रमंदर वरुस्ता करने की दुम्राजी, उस दो ठाटेजी के नेचुत्वाजी शुषे रभ़ग। काम दो स्वाची हो, रास्वाजी काम दो स्वाची हो, सभी साची ने अच्छी तरह सेखी, और इसे ले, इन सभी नेता लुपकों में धन्यों देताम। कि जिसकी सुद्वात हमें मेहाजर की इसे करना तो पर की इस अचीसा दुपा, महारत भी हुआ, और आगे की राइन हमाजीताई होदे में इसे बहुत मदस होगी। कि अच्छी सुद्वात हुआ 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 ह जिन दोगों ने एक बुजरो सेथे, जरेश की काउस वार्ट चादने की दुम्य जाजी वार्ट के दनता महाँची, इन दोगों के साचियों के हाट में दी, आज ओही दोगों में एक तरसी नारा जिगे की वहाँची जड़ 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 दोखन देखने करेम इन जड़ ज उनकी सथी सबस्या है, मगर रूकुवत हात में आनने के बाद, जीन दोगों के एक लगवानमी जड़ू फर्ट पाइज थे, आज जो अढिकार हात में बिला, इसका नचिज और इसका फ्रेरां इन नेक्टों को काजनेवाले लोगों के काम करने के दिवर में हो गया है। आज हम लोग देखते हैं, कि राज मिसी में, राज में की दल मिलकर काम करने की तायर ही करते हैं, तो उनका काम हो, उन्ची नीती हो, इस वाज में कुछ आशनका हो सकती है। मगर खाली यहां मीटिंग करने की वाद प्रे हो गई, तो इस वर भी महारत्य दंशाफार्दी के लोगों ने किसी सिजम किया। उन्ची ने कहां ने चुतना की मिलने की क्या हो सकता है। प्रदा पंचे में, कोई इसू दो रभू के सामने, इस ये मिलकर आप पर सुर भेज करते, कोई रास्ता ने करे लगवात इसे इस वर धान देना, यह कोई गरत बात नही है। मकर हम लोग यह मिले इस पर भी एक तज़कर किसी सिजम हमारे कुछ साथियों ने किया। इसे एक ही बात साथ होती है, कि दस साथ देश की हुकमत साथ में आने के बात, जो देशे मैंने कहां, कि जमिन फर फ्रद रखते काम करने क्या आपशक्ता है, इससे नेचुत करने आजे लोग बहुत दूर रहे है। सब्सक्राइब करने के लोग बहुते हैं, तो उनके बात में देश के आज़तीय दंसाखती की वजिस्तनी ता, इन लोगों के बात में गमंजिया रहे हैं, उनके बात में वात्ती करते हैं, इसे एक ही बात साथ हुची है, इसे बात में गमंजिया को है, कि दुने लोग मेंकर आफसन वजितने की तरियादी करते हैं, यह जिनकों फसन नहीं उन्हें गमंजिया कहने की आव सकता है। और आइसी एक सक्ती जेश्की हितों के रस्टा तरिया तरियादी नहीं, इसका निकर कुछनकों साथ नेकरना क्या है, और यह रस्टा नेकरना के दिए, हम कुछ लोग कई दूज़ा से आफस परमात करते थे, और इससे इंडिया के नाम पर एक नया विकल कर देश में तयार करने की कुछी हम लोगों ने शुरू किये हैं, और इसका ही यह संगे लगी, यहां का संगे लें था। मज़े कुछी हैं, इस देश के लोगों ने ज़े कुछ हम खरना हो चाती है, इस वाजने मझे गंधे तांसे रेखने की वागती। वीजियाने, ये जो कुछ हम कर रहे है, इस देश होस्वी के सामने अच्छी चछी से रखने के लिए अपसना काम किया। मैं इतना है आपको वाज़ा करता हूँ, हम रुकेंगे नहीं, हम गलत रासे फ़र जाएंगे नहीं, गलत रासे फ़र दुरा रहे, उनको ठीक रासे फ़र लाने के लिए, और ठीक रासे फ़र आते नहीं, तो उन्हें दूर करने के लिए, जो कोई करने के आऊ सकता है, वो हम कंदे को कंदे मिलाकर नहींकर हम करेगे और देश वाच्छों के सामने एक साफ सुख्र परसासन देने की जो आओ सक्टा है इसके लिए जो कुछ करना होगा वही करेगे इसना मैं कहना चाहता हूँ कर वही करने की जो आओ साथियों ने बहुत वेनद की řनों खाटिये के नेचा लोगों ने उनके सब साथियों ने मेंदा की अने के पई जाजों से जो हमारे साथियों आ हो एक आँए गए मैं इन समी को धन्या दे रहता हुँ कि नहीं है कि ए सधी को में दमया देता हूँ, मेरी दमया दमया देता हूँ यहां है अच्छी तरसी इन्चराम किए. इन vit मिसमों आक दमया देता हूँ तांदि आज तो की सधी को दमया देता हूँ. I have no question answer, thank you very much. Thank you. I have no question. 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 I have no question.